बात पंजाब की हम करते हैं, क्योंकि पंजाब सुलग रहा है बात आज की नहीं है, कई दिनों से ये सिलसिला हमें नजर आ रहा है अक्तूबर के शुरुआती हफ्ते में कपास की तबाह फसल से दुखी किसानों ने पंजाब में आंदोलन किया तो अब धार्मिक भावनाएं भड़क उठी हैं, ये सवाल उठ रहा है कि कौन है जो पंजाब में अमन चैन के लिए खत्रा बन गया है सफेद मक्खी की वज़े से कपास के सानों के आंदोलन से जूज रह पंजाब में अब धार्मिक भावनाएं गुबाल पर है लुधियाना जैसी तस्वीरें जगा जगा देखी जा रही, घुजाना सड़कों पर जगा जगा गुसाई पंगत बैठ रही है हर किसी का सवाल है कि पवित्र ग्रंथ के पावन पन्नों का अपमान करने वाले कब गिरफतार होंगी पंजाब में अचानक पवित्र ग्रंथ के पन्ने फाडने की घटना जिस कदर बड़ी है उससा संकेत साफ है कि अमन चैन बिगाडने की साज़िश बहुत गहरी है मसलां 12 अक्टूबर 2015 को फरीद कोट में पवित्र ग्रंथ के करीब 100 पन्ने फटे हुए पाए गया 15 अक्टूबर 2015 को मुक्तसर में पवित्र ग्रंथ एक नाले में पड़ा हुआ पाया गया तरंथ आरन में भी पवित्र ग्रंथ के पन्ने फटे का मामला सुर्खियों में आया इस वज़ा से गुसाय सिक संगटनों ने राज्य भर में प्रदर्शन शुरू किये फरीद कोट में प्रदर्शन कारियों के खिलाफ पुलिस कारवाई में दो लोगों की मौत हुई इधर पुलिस ने अमरिज सर के निज्जा पुरा गाउं में एक ग्रंथी को ही ग्रंथ फाडने के आरोप में गिरफतार किया है अमरिज सर लुधियाना तरंतारं जलंदर समेट कई जिलों में बियस्फ तैनात की गई है पंजाब के लिए पंजाब के लिए ग्रू ग्रंथ के लिए अमन शांती मना के रखो और ताके हम अपना जो है वो दोशियों को पगड़कर उनको सजाएं दबा सके पंजाब की सुल्गी आग में सियासत वाले भी रोटियां सेकने निकल पड़े विपक्ष ने राजेपाल से मिलकर बादल सरकार को फौरण बरखास्त करने की मांकसानों के आंदोलन से ठप था अब खेत खलिहान के घुस्से में धार्मिक भावनाएं आग में घी का काम कर रही साफ है कि संभल कर चलने की जरूरत पहले से कहीं ज्यादा है नोदियाना में मुनीश अत्रे के साथ सतिंदर चोहान चंडीगर आज तक बार्मिक वजले से कुछ तक दो इंदर में आजाएं जोगा काम अत्क पहले से भावनाएं आजे कि समये अजाएं ओर अज़ीजब्स झालाएं आप है कुछ झालाएं दोल्ट व आजगे कि आत्रे कि एत्राइं कुछ येले से जाएंita